सिव ही गुरु हैं, ओम नमस्षिवाय, सिव ही गुरु हैं, आज मैं सिव गुरु के बारे में कुछ बतलाना चाहती हूँ, जिसे मैंने सिव को गुरु माना है शिव मेरे गुरु नहीं जगत के गुरु हैं, पुरे विश्व के गुरु हैं, वो शुन्य हैं, उन्हें कोई नहीं देख पाता है, बस वो गुरु हैं, उनकी छबी, उनके परकास्चित सारे दिसाओं में फेली हुई है, उनका परकास हरंदर भाईया और निलम दिदी के माध्यम से हमें तीन सुत्र मिले हैं, उन्होंने ही विश्व पर जन जन को बतलाया है, सिवी गुरु है, सिवी सब कुछ है, उनके माध्यम से हमें तीन सुत्र मिले हैं, पहला में दया, दया कैसे मांगा जाता है, दया अपने हातों सुवा आचल में ढखकर, यह बतला बोलना है, हे गुरुवर, मैंने आपको गुरु बनाया है, आप मेरे गुरु हो, मैं आपकी सिस्या हूँ, मैं सिस्या परद्या की जी, मुझे सिस्या के परिवार पर द्या की जी, मेरे बाल बच्चों पर द्या की जी, मेरे पती पर द्या की जी, मेरे परिवार पर द्या कीजिए, मुझ पर द्या कीजिए, जो आपको दन मन धन से गुरु बनाया हो, उन पर द्या कीजिए, जन जन पर द्या कीजिए, हे गुरवर, आप तो अंतर्यामी हो, मैं आपको क्या बतलाओं मेरा क्या कष्ठ है जीवन में, आप तो सब कुछ जानत हैं हम पापी हैं हम पर दया कीजिए गुरुवर हम पर दया कीजिए मुझ पापन पर दया कीजिए मेरे परिवार पर दया कीजिए हे गुरुवर मैंने आपको तन मन धन से गुरु बनाया है मुझ पर किरपा कीजिए इतना बोलकर आप अपने गुरु को सारे तीजों को कश् और उन्हें पुकार के बोलिए, अचला पसार के बोलिए कि हे गुर्वर मुझ पर दया कीजे, मुझे अपने सरन मेले, मुझे परिवार को सरन मेले। आप सारी चीजों को बोले उच्पर दया करेंगे। ऐसे करके आपको दया मांगना है दीन में कभी भी भगवान के सामने टाइम निकाल के थोड़ी सी दया मांग ले, चाहे खाना बनाते बनाते आप सीव को भजन कर सकते हो, सीव का गुर्ण गार सकते हो, कभी भी समय मिले सीव गुरु का नाम दे सकते हो. डूसरा में चर्चा करना है, जिसमें पेड़ पोदे, जीव जन्तू, चाहे कोई प्रानी हो, उनको बतलाना है, चाहे अपने परिवार के किसी भी सदस्य को बतलाना है, कि मैं सिवकू गुरु बनाई हूँ, आभी शिकू गुरु बनाईए, उनके नियमों को पालन करके आप पर भी किर्पा करेंगे गुरु देव। इस तरह आपको बतलाना है, चर्चा करना है, तीसरा में 108 नमन करना है, जो आप रुद्र माला, मन की माला, कर की माला, अपने हाथों की माला से आप नमस्षिवाय, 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 का आप समरन कर सकते हो। जब भी आपके पर समय मिले, आप अपने हातों से 108 वर गिन सकते हो, कर की माला से गिन सकते हो, या रुद्राश्च की माला से, 108 की माला का समरन करना है, 108 वर नमस्वय का जाब करना है, कभी भी किसी समय, सुबर या साम, जब भी आपको टाइम मिले, भगवान का 108 वर नमन करे, देखिए इस नियमों को जो पालन करेगा उनके जीवन में कभी दुखी वर्षा नहीं होगी आपके गुरु कब आपके दुखों को दूर करेंगे पता ही नहीं चलेगा किसी लिए सीव को गुरु बना के देखिए, उनके नियमों को पालन करके देखिए, अपके हर इच्छा पुर्ण होगी बोलिए नमस्षिवाई, नमस्षिवाई, नमस्षिवाई ओ गुरु का नाम भजेले, नमस्षिवाई, नमस्षिवाई